Hello and welcome guys, Great Online Academy में आपका स्वागत है। आज हम जो टॉपिक लेके आ रहे हैं वो स्टैटिक जीके का बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, जिसमें बच्चों को डाउट रहती है। तो आपके सारे डाउट्स हम आज क्लियर करने वाले हैं। जो लोग आज पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दें ताकि टाइम से आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए गाइज़, आज अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है स्टेट एंड डांस, भारतीय राज्य और भारतीय नृत्य। तो हम लोग नॉर्थ इंडिया के स्टेट से स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में हम सारे नॉर्थ इंडिया को कवर करेंगे। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है जम्मू एंड कश्मीर। <clears throat> तो जम्मू एंड कश्मीर के जो फोक डांस हैं, फोक पहले हम जान लेते हैं कि फोक डांस क्या होता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, फोक डांस मीन्स लोक नृत्य होता है। इस टाइप के जो डांस होते हैं वो डिपेंडेंट होते हैं पर्टिकुलर कम्युनिटी और पर्टिकुलर एरिया। इसलिए इस डांस का जो ओरिजिनेटर है वो कंफर्म किसी को नहीं पता है कि इसका जो ओरिजिनेटर है वो कौन है। लेकिन ये जो नृत्य है ये बाय प्रैक्टिस अपने एल्डर्स से सीखते हुए जनरेशन टू जनरेशन पास हो रहे हैं। तो गाइज हमने आपको बोला कि ये जो नृत्य है ये जनरेशन टू जनरेशन पास हो रहे हैं। तो पहली बात तो ये जो डांस है वो क्यों किया जाता है, इसलिए ताकि वो अपने छोटी-छोटी खुशियों को जाहिर कर सके। पहले के जो लोग थे, जो समुदाय के लोग थे, छोटे-छोटे कम्युनिटी के लोग थे, जो पर्टिकुलर एरिया में रहते थे, वो लोग क्या करते थे कि अपने चाइल्ड बर्थ पे क्रॉप सोइंग या क्रॉप हार्वेस्टिंग, ये अपनी छोटी-छोटी खुशियों को जाहिर करने के लिए लोग फोक डांस करते थे, जो कि आज फेमस है और आज भी लोग उसको करते हैं। तो चलिए गाइज, पहला जो स्टेट हमने लिया है वो जम्मू एंड कश्मीर। तो यहाँ के बारे में जानते हैं कि कौन-कौन से डांस हैं और क्यों ये डांस किया जाता है, इसको समझते हैं। पहला जो डांस है वो है रॉफ। रॉफ डांस जो है वो देख सुनने में बड़ा खूबसूरत लग रहा है और आपको देखने में बड़ा खूबसूरत लगेगा, ठीक है सर। <clears throat> देखिए यहाँ की जो खूबसूरत महिलाएं हैं, ये कॉस्ट्यूम देखिए कितनी खूबसूरत है और बहुत ही प्यारे तरीके से ये डांस करते हैं। और ये आप जो महिलाएं देख रहे हैं, इससे आपको ये मालूम चलता है कि ये जो डांस है ये केवल महिलाओं को द्वारा किया जाता है। जो कश्मीर वैली की महिलाएं हैं वो ये डांस करती हैं। <clears throat> ठीक है गाइस, अगला जो डांस है वो दमाली एंड धम्बली। तो दमाली एंड धम्बली जो डांस है ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप कभी जाएंगे तो आप सोचेंगे कि हमने <clears throat> ये डांस पढ़ा है और ये हमें कहीं देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि अब वो एक्सटिंक्ट हो रहा है। ये बहुत ही कम स्पेशल ओकेजन पे जो सूफी संत होते हैं वहाँ के, वो ये डांस करते हैं। जैसे आप देख रहे होंगे ये जो कॉस्ट्यूम है कुर्ता एंड पजामा, और ये जो सदरी पहन के और <clears throat> पगड़ी बांध के और हाथ में डंडा लेके डांस कर रहे हैं, तो ये बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में, पर अब ये हमें नहीं देखने को मिलता है।
बड़ी अफसोस की बात है। <clears throat> ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, अगला डांस है दुमहल। दुमहल डांस जो है वाटल ट्राइब्स है, जो ये कश्मीर में रहते हैं वाटल ट्राइब्स, उनके द्वारा किया जाता है, मेल के द्वारा। ये ओनली मेल प्रेफरेंस डांस है। ठीक है फ्रेंड्स, हिक्कत डांस, हिक्कत डांस भी जो है वो कश्मीर का ही है। कश्मीर ये और मेनली ओरिजिनेटेड इन कश्मीर ही डांस है। ठीक है फ्रेंड्स, आप हिक्कत डांस का फोटोज़ देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अब बारी बारी आती है कि फ्रेंड्स इसको याद कैसे रखें, बहुत ही मुश्किल होता है। कुछ बच्चे क्या करते हैं कि डायरेक्टली याद कर लेते हैं, कुछ नहीं याद कर पाते हैं। तो हम जो आपको ट्रिक बताने जा रहे हैं उससे आपको याद करने में बहुत आसानी होगी। तो जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर सोच के दिमाग में आता है कि वहाँ पे बहुत ही खौफ का माहौल बना रहता है, कब आतंकवादी का हमला हो जाए, कब वहाँ पे धारा लागू हो जाए, वहाँ पे फौज सारी इकट्ठी हो जाए, 144 धारा जो लगता है, 144 धारा। तो इससे आप समझ सकते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में खौफ का माहौल बना रहता है। आप सिंपली बस इतना समझिए कि जम्मू एंड कश्मीर में खौफ का माहौल बना रहता है, तो खौफ से आपको रौफ डांस याद आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ भी, यहाँ कभी भी धूमधाम हो सकती है, तो धूमधाम या फिर हम दिवाली में पटाखे फोड़ते हैं तो कितना मज़ा आता है, एकदम धूमधाम धड़ाके से मनाते हैं और बहुत ही मज़े आते हैं। तो धूमधाम से हम लोग क्या बना सकते हैं, धूम से दुमहल याद रहे, रहेगा आपको, और धाम से दमाली और धम्बली याद रहेगा। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स। और <clears throat> यहाँ के जो लोग हैं, ये ये जो सारी चीज़ें खौफ में रहते हैं, हम लोग यहाँ पे कितने फ्री रहते हैं, एकदम फ्री माइंडेड, यहाँ पे हमें कोई परेशानी नहीं। लेकिन वहाँ के लोगों के लिए ये बहुत दिक्कत की बात है। जैसे वहाँ के जो लोग हैं एक दूसरे से परेशान रहते हैं, कोई किसी पे उतना बिलीव नहीं करता है, ना कोई सरकार पे बिलीव करता है, ना फौज पे बिलीव करता है। तो ये बहुत दिक्कत की बात है, हमेशा दिक्कत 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 रहती है <laughs> फ्रेंड्स। तो दिक्कत से हम हिक्कत समझ सकते हैं। तो ये ट्रिक आप ध्यान रखिएगा और आपको अगर लगे तो नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, आपको याद करने में बहुत ही आसानी होगा। छोटा सा चीज़ है, बस आपको इतना ध्यान रखना है, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर का सोच के ये दिमाग में आता है कि वहाँ खौफ का माहौल बना रहता है, तो खौफ से रौफ हो गया। और ये धूमधाम वहाँ कभी भी हो सकता है, तो धूम से दुमहल हो गया, धाम से दमाली और धम्बली हो गया। और <clears throat> ये बहुत दिक्कत की बात है लोगों के लिए, तो दिक्कत से हिक्कत हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आते हैं नेक्स्ट स्टेट पे। तो जो नेक्स्ट स्टेट है वो है लद्दाख। लद्दाख के बारे में जानते होंगे आप लोग, बहुत लोग घूम के भी आ गए वहाँ। कितनी वहाँ सर्दी रहती है, माइनस में टेम्परेचर होता है, वहाँ बॉर्डर है, एलओसी है, हमारे फौजी हम, भाई लोग हमारे वहाँ पे खड़े होते हैं, हमारे रक्षा करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो वहाँ के जो डांस हैं वो सबसे पहला डांस है जबरो डांस। ठीक है फ्रेंड्स, जबरो डांस जो है वो चंग लोसर में एक चंगपास है, जगह है, जो तिब्बतन न्यू ईयर को सेलिब्रेट करने के लिए जबरो डांस किया जाता है। आप पिक्चर में देख सकते हैं कि जबरो डांस कितने खुशी से लोग ये जंगल में इतने खूबसूरत कॉस्ट्यूम को पहन के ये डांस कर रहे हैं।
आप समझ सकते हैं इस चीज़ को और इस पिक्चर को भी ध्यान में रख के इसको याद कर सकते हैं। आपको आगे मैं बताऊंगा कि इसको कैसे याद रखना है। <clears throat> बहुत ही आसान ट्रिक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट जो डांस है वो है छम डांस। छम डांस जो होता है, छम डांस ये मेनली जो बुद्धिस्ट लोग होते हैं ना, क्योंकि उस एरिया में जो है चाइनीज़ का इन्फ्लुएंस है और जो बुद्धिस्ट लोग हैं, आप जानते हैं कि गौतम बुद्ध जो हैं कहाँ कहाँ से अपने सारे क्रिया किए हैं। तो छम डांस जो है वो कंपोनेंट ऑफ बुद्धिस्ट सेलिब्रेशन। आप देखिए ये कॉस्ट्यूम डांस है, मास डांस कह सकते हैं इसको हम। ये देखिए ये ये प्यारा सा कॉस्ट्यूम पहन के कितनी खूबसूरत लग रही है पिक्चर। आप देखेंगे अगर कभी जाएं अगर लद्दाख, अगर आपको मौका मिले ये डांस देखने को, तो बहुत ही सुंदर और प्यारा डांस है, आपको बहुत मज़ा आएगा देखने में। तो मेनली आप बुद्धिस्ट मॉन्क को ध्यान में रखिए, जो मॉन्क होते हैं वहाँ के ना, तो वो अपने आ, मतलब धर्म को प्रचार करने के लिए या उसको दिखाने के लिए आ, कितनी खूबसूरती है उनके धर्म में। बहुत शांत लोग होते हैं यहाँ के जो बुद्धिस्ट लोग होते हैं, बहुत ही मेडिटेटिव लोग होते हैं, बहुत ही शांत होते हैं, दिमाग के बहुत ही शार्प लोग होते हैं ये लोग। तो वहाँ के लोग ये मनाते हैं। और सोंदोल डांस जो है, सोंदोल डांस ये रॉयल डांस ऑफ लद्दाख है। रॉयल डांस कहने का मतलब ये है कि जो पहले के ज़माने में राजा महाराजा लोग होते थे, तो वहाँ के जो लोग थे, जो प्रजाएं थी, वो राजा को इम्प्रेस करने के लिए या उनको खुश रखने के लिए ये डांस करते थे, सोंदोल डांस। स्पेशली ये महिलाएं करती थी, ठीक है। आप देख रहे होंगे पिक्चर में ये, ये खूबसूरत सा किला बना हुआ है और यहाँ जो प्रजाएं हैं, यहाँ सेनाएं हैं, ये डांस यहाँ पे चल रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। और अगला जो डांस है वो स्पाऊ, कोसन और लाहरना। तो स्पाऊ, कोसन और लाहरना जो डांस है, ये आप देखिए वीडियो कितने खूबसूरत है। और इसके बाद <clears throat> आप समझ सकते हैं कि ये डांस कितने अच्छे से किया जाता है, ठीक है। और अगर मेरे प्रोनाउंसिएशन में कोई दिक्कत हो रहा हो तो जो यहाँ के लोग हैं जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख के हैं, तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। हम ये नहीं कि <clears throat> हमसे मिस्टेक अगर हो रहा हो हो रहा हो तो कम, कम कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताएं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसको याद करने का टेक्निक समझ लेते हैं। देखिए लद्दाख में क्या है कि एलओसी है, वहाँ पे सिचुएशन बनी होती है लड़ाई की, कभी भी लड़ाई हो सकता है, चाइना उधर से कभी भी घुसपैठ कर सकता है। तो उस चीज़ को हम माइंड में लेके, रेफरेंस लेके चलेंगे। तो यहाँ के जो लोग होते हैं वो शुरू से ही लड़ाई में इन्वॉल्व होते हैं, तो ये बहुत ही मतलब जबर होते हैं लड़ाई में, जबर। तो और डांस में भी जबर होते हैं। आपने देखा वीडियो में कितने खूबसूरत डांस कर रहे हैं सब। तो जबर से आप जबरो जबरो याद रख सकते हैं। और इनके जो लड़ाई का जो तरीका है और इनके जो वर्चस्व है, इसमें कोई क्वेश्चन नहीं है कोई। और लड़ाई से ये लोग पांव पीछे हटा ले, इसके भी कोई क्वेश्चन नहीं है। तो क्वेश्चन से हम क्वेश्चन याद कर लेंगे। और राजा महाराजा के समय में वहाँ की जो प्रजाएं होती थी वो उनके शान में डांस करते थे, तो शान शान से सोंडोल आ गया, ठीक है। राजा के शान में डांस किया जाता था, तो शान से सोंदोल आप याद रख सकते हैं।
चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं अगले स्टेट में। <clears throat> अगला स्टेट है हिमाचल प्रदेश, जो नॉर्थ का बहुत ही हिमालय का हमारे खूबसूरत देश है, ठीक है, जो शिवालिक रेंज में लाई करता है। और यहाँ का जो शिमला, हिमाचल प्रदेश का जो कैपिटल है वो शिमला है। और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो श्री जयराम ठाकुर हैं। यहाँ जो डांस है वो है चरबा, छाम, थोड़ा, दांगी, नाटी, चापेली, झोरा झोली, झमाखरा, ठीक है फ्रेंड्स। <clears throat> अगर प्रोनाउंसिएशन में कोई दिक्कत हो रहा होगा तो जो हिमाचल प्रदेश के लोग हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हो सकता है कि क्योंकि हम लोग भी कहीं ना कहीं देख के और समझते हैं और जानते हैं, उतना करेक्ट प्रोनाउंसिएशन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो चरबा जो डांस है वो स्पेशली दशहरा के टाइम पे किया जाता है। देखिए आप, ये जो लड़कियां हैं कितने जो खूबसूरत ये कॉस्ट्यूम पहन के, और ये जो नवरात्रि नौ दिन चलता है उनमें ये डांस किया जाता है, ठीक है। छाम डांस है ये, देखिए छाम जो पिछले वीडियो में देखा होगा आपने, ये जो लद्दाख का छम है, सी एच स्पेलिंग में थोड़ा अंतर है, लेकिन चीज़ें वो डांस सेम है, क्योंकि वो आसपास के इलाके में डांस आपको सेम मिलेगा। सटे हुए इलाके हैं तो डांस लगभग आपको मिलता जुलता मिल रहेगा, ठीक है। तो वो ये सेम वही है, बुद्धिस्ट मॉन्क के द्वारा ये डांस किया जाता है। और जो थोड़ा डांस है ये मेनली जो मार्शल आर्ट होते हैं ना, मार्शल आर्ट पे बेस्ड होता है। मतलब ये देखिए आप यहाँ पे पिक्चर में देखिए, ये आर्चरी के थ्रू अपना स्किल को दिखाते हैं कि हम कितने स्किल्ड हैं, ठीक है। और किसी से भी हमको कोई दिक्कत नहीं है और अपने आप को हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये आर्चरी की मेन स्किल दिखाने के लिए ये डांस किया जाता है पूरे मार्शल आर्ट टेक्निक के साथ। तो थोड़ा डांस वो हो गया। चौथा जो डांस है वो दांगी है। ये दांगी डांस जो है, आप इसका एक बार फोटो देख लीजिए। दांगी, ये देखिए, ये देखिए महिलाएं मर्द सब मिल के एक घेरा बना के और हाथों में हाथ पकड़ के ये डांस करते हैं, ठीक है। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा होता है, ठीक है। और ये जो डांस है ये हार्वेस्ट सीजन में किया जाता है चंबा एरिया ऑफ हिमाचल प्रदेश में। हार्वेस्ट सीजन में जब हम फसल की कटाई करते हैं उस टाइम पे किया जाता है। नाटी, चापेली, झोरा झोली, जमाखरा। चलिए चलिए फ्रेंड्स, इसको याद करने का हम लोग टेक्निक समझ लेते हैं, कैसे इसको हम लोग याद रखें। तो हिमाचल प्रदेश जो है, वहाँ पे हिमाचल प्रदेश में हम हिमालय जो वहाँ पर्वत है या माउंटेन है उसको दिमाग में रख के हम याद कर सकते हैं, हिमालय माउंटेन। क्योंकि हिमाचल प्रदेश नाम सुन के ये दिमाग में आता है कि हिमालय माउंटेन, तो दिमाग में तुरंत ही आ जाता है। वहाँ पे तो है ही, वहीं पे है ही, उसके अलावा कहाँ है, ठीक है। <clears throat> तो हिमालय को रेफरेंस लेंगे तो ये देखिए, हिमालय में थोड़ा सा भी चढ़ना बहुत मुश्किल है। हिमालय में हम लोगों के लिए दिक्कत है, वहाँ के लोग तो जो रह रहे हैं उन लोग की हैबिचुअल है, उन लोग की दिक्कत नहीं है, लेकिन हम लोग को दिक्कत है। तो यहाँ से चढ़ना बहुत मुश्किल है, तो चढ़ना से चरबा याद हो जाएगा आपको। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट डांस है, इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा और याद रखिएगा इसको, ठीक है। यहाँ के जो लोग हैं डांस में अपना अलग ही छाप छोड़े हैं, तो छाप से चापेली हो जाएगा। और यहाँ के जो लोग हैं बहुत ही नोटी होते हैं, ठीक है, मजाकिया होते हैं, नोटी होते हैं यहाँ के लोग बहुत ही, और दंगाई नहीं होते हैं। तो दंगाई से दंग, दांगी आ जाएगा, नोटी से नाटी आ जाएगा, आपको याद रह जाएगा। और आपको यहाँ के लोग जो हैं वो जाली लोग नहीं मिलेंगे, मतलब फ्रॉड लोग नहीं मिलेंगे। तो हम जाली जाली एक वर्ड लेके चले हैं, उससे हमारा जाली सुनते ही झोली झोरा झमाखरा दिमाग में आ जाएगा, तो ये डांस आपको याद हो जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो स्टेट है वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड स्टेट जो हिमाचल से सटा हुआ है। उत्तराखंड का कैपिटल देहरादून है। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हमारे श्री तीरथ सिंह रावत हैं। <clears throat> यहाँ जो डांस है ये बहुत सारे खूबसूरत खूबसूरत डांस है यहाँ के भी, उत्तराखंड के भी, और हिमाचल प्रदेश से कुछ मिलता जुलता डांस भी आपको मिलेगा इसमें, क्योंकि सटा हुआ एरिया बहुत ही नज़दीक है बॉर्डर पे, तो दोनों सटे राज्य हैं, ठीक है, नेबरिंग स्टेट है दोनों। तो यहाँ की जो डांस है बहुत ही खूबसूरत है। जैसे भूतिया डांस, भूतिया डांस जो है ये रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है कि जो जो पर्सन मर चुका है उनके सोल को पीसली मतलब आराम से वहाँ पे सुकून मिले और मोक्ष प्राप्त हो, तो ये चीज़ दिखाने के लिए ये कस्टम डांस किया जाता है भूतिया ट्राइब के द्वारा। और एक ख़ास बात और है कि भूतिया डांस जो है वहाँ के लोकल के द्वारा ही किया जाता है और इसको कोई नहीं कर सकता। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो सब, मतलब जिससे आपको याद रहेगा। तो भूतिया डांस, ठीक है, भूत मतलब भूत का आप पिक्चर दिमाग में रख सकते हैं। आपको देखिए नेक्स्ट स्लाइड में जो है भूतिया डांस, ये देखिए आप कैसे यहाँ लोग देख रहे हैं, ये भूत का पूरा कॉस्ट्यूम बना हुआ है, कॉस्ट्यूम डांस है, इससे आप समझ सकते हैं। तो फ्रेंड्स <clears throat> अगला जो डांस है वो दांदला, धुस्का एंड धुरंग, ठीक है। और जो नेक्स्ट डांस पे चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट डांस जो है वो बरदा नाटी, बरद नाटी, बरद नाटी जो है ये जौ, जौनसार ट्राइब जो है चकारता हिल स्टेशन में, वो जौनसार ट्राइब्स के द्वारा ही ये डांस जो है वो किया जाता है। वहीं के लोगों ने बहुत ही वंडरफुली इन चीज़ों को क्रिएट किया है ताकि जो लोकल क्राउड है, जो भीड़ है, जो लोग बाहर में घूमते हैं, बहुत ही स्ट्रेसफुल लाइफ ज़िंदगी जीते हैं, दुनिया भर की टेंशन होती है, तो उन लोगों को खुश, ताकि वो सारी टेंशन को भूल के बस उनको देख के, उनके डांस को देख के, उनके गाने में मशगूल हो जाएं। तो उन लोगों को हैप्पी करने के लिए और सारे टेंशन्स को दिमाग से भूल जाने के लिए एट ए इंस्टेंट ही सही, लेकिन लोग भूल जाते हैं जब कुछ खूबसूरत चीज़ देखते हैं, तो ये डांस उसी चीज़ को देख के इन लोगों ने क्रिएट किया है। <clears throat> ठीक है, तो मेनली ये जौनसार ट्राइब के द्वारा किया जाता है चक चकारथा हिल्स में। ठीक है, अगला डांस जो है वो Champhuli, popular dance from the Garhwal region. जो गढ़वाल रीजन है, क्योंकि देखो देखिए उत्तरा उत्तराखंड जो है वो गढ़वाल रीजन है, अल्मोड़ा रीजन है, ये रीजन्स में डिवाइडेड है। ठीक है, तो चंफुली जो डांस है वो गढ़वाल रीजन का पॉपुलर डांस है। ठीक है, और ये मेनली मैथोलॉजिकल, रीजनल और सोशल इवेंट्स के ज़्यादा उससे इन्फ्लुएंस है, ये डांस उसी पे बेस्ड है। ठीक है, अगला डांस है छोलिया डांस। तो छोलिया डांस जो है वो कुमाऊन रीजन में किया जाता है। कौन से रीजन में? कुमाऊन रीजन। तो कुमाऊन रीजन जो है, कुमाऊन रीजन, जैसा अब मैंने आपको बताया कि उत्तराखंड जो है वो रीजन वाइज डिवाइडेड है, अल्मोड़ा रीजन है, <clears throat> कुमाऊन रीजन है, तो ये डिवाइड है। तो अलग अलग लोग जो गढ़वाल रीजन है, तो सब जो रीजन्स हैं यहाँ के लोग अलग अलग डांस करते हैं। मेनली जो छोलिया डांस है ये स्वॉर्ड डांस है, यानी कि तलवार। ठीक है, तो हाथ में तलवार लेके और ये चीज़, ये डांस किया जाता है। और ये लोग ये चीज़ मतलब मानते हैं, बिलीव करते हैं कि इविल स्पिरिट जो होता है, जो राक्षस होते हैं, उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए जो लोग शादी करते हैं, जैसे अभी जो जो जोड़े, अभी जो विवाहित जोड़े हैं, नवविवाहित जोड़े, उन लोगों को दुश्मनों से बचाने के लिए ये डांस किया जाता है, उन लोगों का ये मानना है। ठीक है, तो स्पेशली ये मैरिज टाइम पे डांस होता है, जब नवविवाहित जोड़े शादी करके घर पे आते हैं तो उसकी खुशी में और उनको दुश्मनों से या इविल स्पिरिट से बचाने के लिए ये डांस किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, <clears throat> अगला डांस है Pandav dance. Pandav dance means Pandav जो थे, जो महाभारत देखा होगा आपने, पांच पांडव, तो मैं वो वही है। पांच पांडव जो थे जब उत्तराखंड घूमने आए तो वो ये फेमस हो गया पांडव डांस के नाम से। तो वहाँ के जो लोग हैं ये चीज़ सेलिब्रेट करने के लिए दशहरा दिवाली में <clears throat> ये डांस करते हैं। ये आपको मिलेगा Mandakini and Alaknanda valleys of Rudraprayag and Chamoli district, वहाँ की जो जगह है वहीं पे मिलेंगे आपको मंदाकिनी एंड अलकनंदा वैली, ठीक है, of Rudraprayag and Chamoli district. Rudraprayag और चमोली डिस्ट्रिक्ट में ये वैलीज हैं जहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा। देखिए भूतिया डांस देखा आपने, देखिए बरदा नाटी देखिए कितनी खूबसूरत लग रहे हैं। ये male and female both, male जो है ढोलक बजा रहे हैं और फीमेल जो है साथ में डांस कर रही है, कितनी खूबसूरत लग रही है। और ये कितना मतलब समझिए कि अगर आप वहाँ जाएंगे तो वहाँ के धुन में, म्यूजिक में मशगूल हो जाएंगे। ठीक है, तो ये क्राउड को ही इंटरटेन करने के लिए डांस किया जाता है। ये देखिए चमफुली डांस है, ये भी आप देख रहे हैं।
ये लड़का इंस्ट्रूमेंट बजा रहा है और ये जो आदमी है ये ढोलक बजा रहा है और लड़की जो फीमेल्स हैं वो डांस कर रही हैं। और ये देखिए छोलिया डांस है, ये देखिए सेवियर्स ढाला और तलवार लेके ये डांस कर रहे हैं ताकि हम जो नव नवविवाहित जोड़े हैं उनको दुश्मनों से बचा सकें, ताकि किसी की बुरी नज़र ना लगे। मेन है कि जो जैसे होता है ना कि हम लोग हम लोग के ट्रेडिशन में भी जब लोग शादी कोई दो शादी करके आता है कोई व्यक्ति, जब उसका आगमन होता है तो घर में द्वार लगता है, ये वो पूरा एकदम उसके लिए पूरा कार्यक्रम। वैसे यहाँ के लोग जो हैं उसी टाइप से यहाँ पे नृत्य करके उस चीज़ को बताते हैं। अगला जो डांस है फ्रेंड वो है पांडव डांस। देखिए आप कितने अच्छे लोग हैं यहाँ पे, सारी खूबसूरती से दशहरा के टाइम पे बना सारे स्टैचू बना के ये कपड़ों का पहना के और ये डांस कर रहे हैं। ठीक है, चलिए अगले डांस पर चलते हैं हम लोग। यहाँ की जो डांस है थारू डांस। थारू डांस जो है ये भी वही है, यहाँ पे to welcome a newly married couple by a Tharu tribes. जो थारू ट्राइब्स है वहाँ के, वो लोग जो नवविवाहित जोड़े होते हैं उनके वेलकम के लिए, स्वागत के लिए ये डांस करते हैं। चंचारी डांस जो है ये गढ़वाल रीजन से जुड़ा हुआ है और अल्मोड़ा रीजन में भी ये होता है चंचारी डांस। ये झोड़ा डांस जो है और चंचारी ये सिमिलर, मतलब एक ही जैसा डांस है, इसे आप देख सकते हैं। देखिए एक ही जैसा डांस है। यहाँ पे क्या करते हैं लोग कि हाथ में एक दूसरे का हाथ पकड़ के सर्कल बना के और म्यूजिक पे पूरा एकदम डांस करते हैं इन लोग। ठीक है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। हुरकैया बोल, हुरकिया बोल जो है, हुरकिया बोल लास्ट डांस जो है यहाँ का हमारा वह हुरकिया बोल। हुरकिया बोल जो है ये आप देखिए, हुरकिया बोल जो है इसको आप कैसे समझ सकते हैं? <clears throat> हुड़ हुड़किया बॉल, तो हुड़किया बॉल कैसे समझेंगे? हुड़किया मतलब होता है एक ये इंस्ट्रूमेंट है हुड़का, हुड़का बजाते हुए हुड़का इंस्ट्रूमेंट है। और बॉल मीन्स होता है बाहुबल, यानी कि अपने हाथों से ये इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं तो बाहुबल का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ये मतलब इसका मतलब जो है वो वही है। तो ये जो हुड़किया बॉल डांस है ये जैसे अलग-अलग कम्युनिटी के लोग जब ऐसे तो लोग अपने अपने में मस्त रहते हैं अपने घरों में, लेकिन जब धान रोपने का जैसे क्रॉप सीजन जब आता है, जब उसका रोपाई होता है, ठीक है, धान का जब रोपाई होता है तो सारी औरतें जो हैं वो साथ में मिल के मतलब धान रोपते हैं। धान आप समझ रहे होंगे, राइस, राइस का जब सोविंग सीजन आता है उस टाइम पे, ठीक है, तो जब धान रोपते हैं सब मिल के तो उन लोग इस खुशी को जाहिर करने के लिए सब साथ में मिल के रोपते हुए ये गाना गाते हैं, ठीक है, और ये डांस भी करते हैं। ठीक है, तो वही उसी को हुड़किया बोल डांस का नाम दिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए अब इसको याद कैसे रखेंगे आप, तो याद रखने के लिए अब देखिए अगर ट्रिक अगर समझा जाए तो यहाँ पे देखिए।
उत्तराखंड दिमाग में, उत्तराखंड को जगह के दिमाग में रखते हुए वो भी हिमालय रीजन्स में ही है, वहीं पे लाई करता है, ठीक है। तो भूतिया डांस है तो भूत का पिक्चर दिमाग में रख के इसको याद कर सकते हैं। ऐसे ही बदरन, बदरा, भरतनाट्य है तो भरतनाट्य को कैसे याद रखेंगे? भरतनाट्य को ये कि मतलब ये मेनली पीपल को एंटरटेन करने के लिए, क्राउड को एंटरटेन करने के लिए इस्तेमाल। वही सेम चमफुली भी है तो बदरा भरतनाट्य और चमफुली भी याद रख सकते हैं आप। तो ये पिक्चर्स को देख के आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे भी देखिए थारू डांस, ये फीमेल्स यहाँ पे, यहाँ की फीमेल्स करती हैं, ठीक है, न्यूली मैरिड कपल को वेलकम करने के लिए। तो ये पिक्चर को देख के आप कितनी खूबसूरत कॉस्ट्यूम है, इसको देख के भी आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्टेट पे। नेक्स्ट स्टेट जो है हमारा वो है पंजाब। चलिए पंजाब तो आप सब जानते हैं और वहाँ के डांस को भी जानते हैं, भांगड़ा तो सभी जानते हैं। पंजाबी जो है कहीं भी भांगड़ा करने लगते हैं खुशी में, उन लोगों की बहुत ही खुश मिजाज किस्म के लोग होते हैं, ये तो सभी जानते हैं। तो यहाँ के डांस जो है वो भांगड़ा, गिद्दा, झूमर, किकली, ठीक है। तो भांगड़ा जो है वो done by males of Punjab. Bhangra तो आपको याद ही रहेगा, पंजाब का हर कोई जानता है। तो गिद्दा जो है एज सिमिलर टू भांगड़ा है, बस अंतर ये है कि गिद्दा जो है वो फीमेल्स के द्वारा किया जाता है। दोनों में यही अंतर है और कोई अंतर नहीं है, सेम है दोनों। तो मेल प्रेफरेंस दिया गया भांगड़ा को और गिद्दा जो है फीमेल प्रेफरेंस डांस है। अब झूमर देखिए, झूमर डांस जो है वो वहाँ पे जो पंजाब में तो आप जानते हैं पंच आब, पंच मतलब पांच, आब मीन्स नदियाँ, तो पांच नदियों का संगम है। तो वहाँ हरियाली रहती चारों तरफ, खेती बहुत होती है। तो वहाँ के जो लोकल लोग हैं, पंजाबी लोग जो हैं, वो अब जब हार्वेस्टिंग का टाइम आता है, ठीक है, तो हार्वेस्टिंग के टाइम पे अच्छे फसल हो जाने की खुशी में डांस करते हैं, ठीक है। तो ये मेनली जो है सिख ट्राइबल्स के द्वारा किया जाता है, हार्वेस्ट डांस है झूमर। देखिए आप, इसमें सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट इस डांस में ये है मूवमेंट ऑफ आर्म्स, मतलब आर्म्स, हाथ जो है वो, वो मूव होते रहने चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट इसमें यही है, ठीक है। और ये जो है बलूच-, बलूचिस्तान जो जगह है अभी, बलूचि-, उन जो वहाँ के ट्रेडर्स थे जब यहाँ पे आए ट्रेड करने के लिए, व्यापार करने के लिए, तो वहाँ से ये चीज़ आई, ठीक है, ये डांस वहीं से आया। और लास्ट जो डांस है वो किकली। किकली मीन्स देखिए आप, ये ब-, बचपन में बहुत लोग खेले होंगे, लड़कियां खासकर ये डांस, ये ब-, किकली डांस जो है ये बहुत मज़ा आता है उन लोगों को खेलने में। दो लोग जो है हाथ पकड़ के घूमते हैं और अपने आप को बैलेंस करते हैं सर्कल में रहने के लिए, ठीक है, ताकि हम लोग गिर ना जाएं, एक दूसरे को अच्छे से पकड़े रहना, होल्ड किए रहते हैं ताकि गिर ना, गिरे नहीं। और बहुत ही मज़ा आता है ये डांस करने में, <clears throat> ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो स्टेट है वो हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्टेट पे, जो कि है हरियाणा, ठीक है। हरियाणा डांस, हरियाणा जो जगह है, यहाँ का जो कैपिटल है वो चंडीगढ़ है और चीफ मिनिस्टर श्री मनोहर लाल है, ठीक है। इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ का जो डांस है वो है लूर, फाग, गुग्गा, झूमर। एक देखिए यहाँ पे सेम आ गया ना, झूमर वहाँ भी था, वहाँ J H double O M A R था झूमर, यहाँ J H U M A R है झूमर, तो सेम है, कुछ अंतर नहीं है क्योंकि पंजाब और हरियाणा सटे हुए हैं। पंजाब हरियाणा जो है पंजाब से अलग हुआ है और कैपिटल भी सेम ही है दोनों का। ढाप एंड धम्बल, ढाप देखिए इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके ताल पे डांस होता है, ठीक है। तो ढाप और धम्बल और खोरिया, ठीक है, खोरिया डांस। तो देखिए लूर डांस हम पहले समझ लेते हैं कि क्या क्या कब कब किया जाता है डांस को। लूर डांस जो है by unmarried girls, unmarried means अनवि अविवाहित लड़कियां जो होती हैं शादी से, वो बच्चियों के द्वारा ये किया जाता है, अनमैरिड गर्ल्स, ठीक है। लूर डांस जो है अपने खुशी को जाहिर करने के लिए डांस करती हैं अलग अलग फेस्टिवल्स और ओकेजन्स पे। दूसरा डांस जो है फाग डांस। फाग मतलब फाग से ही एक अलग सा मतलब दिमाग में आता है कि यार फाग जो है डांस क्या हो सकता है। तो फाग मीन्स फागुन, जो होली हम लोग मनाते हैं, तो फागुन मंथ में क्या होता है, हार्वेस्टिंग होती है क्रॉप की, तो उस खुशी में जो एग्रीकल्चर क्रॉप कम्युनिटी के लोग हैं वहाँ के लोग ये डांस जो है वो करते हैं, ठीक है, अपने खुशी को जाहिर करने के लिए। और गुग्गा डांस, गुग्गा डांस जो है, गुग्गा डांस, गुग्गा एक पीर थे वहाँ के, जिनके डिवोशन में मतलब उनको रिप्रेजेंट करने के लिए, उनको डिवोट करने के लिए डांस किया जाता है। और झूमर डांस जो है, झूमर डांस देखिए, झूमर डांस जो है वो कितने मतलब जो यहाँ की लड़की औरतें हैं, औरतें जो है झूमर पहन के कितनी खूबसूरती से ये कॉस्ट्यूम देखिए आप, झूमर जो है पहन के और बहुत ही स्पार्कलिंग ज्वेल ज्वेलरिंग पहनते हैं, बहुत चमकती है ज्वेलरी, ठीक है। एक ऑर्नामेंट है झूमर, झूमर नाम का ऑर्नामेंट ही है जिसको पहन के वो डांस करते हैं, इसीलिए उस डांस का नाम झूमर है, ठीक है। अपने खुशी को जाहिर करते हैं, ठीक है। ढोलक और ता, ताली के म्यूजिक पे ये डांस करते हैं, ठीक है। ढाप और धम्बल, ढाप और धम्बल बताया मैंने, ढाप इंस्ट्रूमेंट है और इसे धम्बल भी कहा जाता है। तो ये जो ढाप इंस्ट्रूमेंट है उसके ताल पे हार्वेस्ट सीजन पे भगवान को धन्यवाद करने के लिए, गॉड को thank करने के लिए, इसलिए कि हमारी फसल अच्छी हुई है, इसलिए ये डांस होता है, ठीक है। और खोरिया डांस जो है ये शादी के टाइम पे किया जाता है, performed at wedding and other important festival. Alternative of Jhumar dance is completely performed by a women, ठीक है। ये मेनली वुमेन जो है, वुमेन के द्वारा, देखिए आप फोटो में देखिए, पिक्चर में, ये फीमेल प्रेफरेंस डांस है, फीमेल के द्वारा किया जाता है। ये सेंट्रल हरियाणा में बहुत पॉपुलर डांस है।
चलिए चलिए फ्रेंड्स अगला स्लाइड चलते हैं हम लोग। ये देखिए ढाप धम्बल देखिए कितने अच्छे से ये नाच रहे हैं खूबसूरती से। ये खोरिया देख लीजिए आप लोग, ठीक है। खोरिया डांस जो है बहुत ही अच्छे तरीके से ये डांस किया जाता है। हाथों में हाथ पकड़ के देख रहे हैं आप लोग, यहाँ पे सब डांस कर रहे हैं, ठीक है। तो हरियाणा, हरियाणा में जो लोग होते हैं वो बहुत ही मतलब ज़मीन से जुड़े हुए लोग होते हैं। मेन वहाँ मेनली एग्रीकल्चर, पंजाब हरियाणा का तो वही है ही, लोग वहाँ खेती करते हैं और बहुत ही बड़े पैमाने में खेती होती है। तो एग्रीकल्चर को हम लोग और वहाँ के लोगों को रेफरेंस में लेते हुए हम लोग इसको याद करने के लिए देखेंगे कैसे ट्रिक्स हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ के जो लोग हैं लूज पैजामा पहनते हैं, लूज पैजामा, लूज पैजामा पहनते हैं, तो लूज से लूर आ गया, ठीक है। कुछ लोग खेतों में टॉयलेट जाते हैं एकदम सुबह जब फॉग होता है, मतलब अंधेरे में, ताकि कोई देख ना ले, खासकर जो फीमेल्स होती हैं। तो फॉग और फॉग, अब तो प्रधानमंत्री योजना के द्वारा सब टॉयलेट बना चुके हैं और वहाँ के लोग अब तो कोई नहीं जाता, बहुत पहले के लोग जाते थे, ठीक है, जब कुछ नहीं था हमारे <clears throat> पास, तो लोग घर में पूजा के मकसद से, ताकि घर हमारा अशुद्ध ना हो, इसलिए घर में टॉयलेट नहीं बनाते थे। लेकिन अब क्या है कि सेंटिमेंट्स और कॉन्सेप्ट बदल गए हैं, तो अब कोई नहीं जाता है, अब तो सब घर ही में अवेलेबल है, लेकिन पहले के लोग जाते थे। तो फॉग से, फॉग मतलब सुबह सुबह धुंध रहती है ना, धुंध, फॉग, ठीक है, तो फॉग से फॉग हो जाएगा। और जहाँ भी जाते हैं ये लोग धमाल मचाते हैं, तो धमाल से ढाप और धमल हो जाएगा, ठीक है। और पी के झूमते हुए खो जाते हैं, जब कोई पी लेता है तो पी के झूमते हुए खो जाता है। इसे आप, आप लोग गलत नहीं समझिएगा, ठीक है, मैं सिर्फ इसको ट्रिक बता रहा हूँ ताकि आप याद कर सकें, ठीक है। इस चीज़ को ज़्यादा आप लोगों को कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बस याद रखने के लिए चीज़ों को याद रखिए कि पी के झूमते हुए खो जाते हैं, तो झूमते यानी कि झूमेंगे तो झूमेंगे तो झूमर लगा के झूम लिए, ठीक है। और खो जाते हैं तो खो से खोरिया हो गया। देखिए सारे डांस कवर हो गए, ठीक है। तो ये ट्रिक से आप याद करिएगा डांसेस को। चलिए नेक्स्ट स्टेट जो है वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश बहुत ही खूबसूरत प्रदेश है और यहाँ पे बहुत ही क्या बोलते हैं उसको, तरह तरह के आपको वैरायटी मिल जाएंगी। मेनली ये कृष्ण जन्मभूमि है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ही रिलीजियस सेंटिमेंट जुड़ा हुआ है उत्तर प्रदेश में। बनारस है, बहुत सारे घाट्स हैं और वृंदावन है, मथुरा है। तो यहाँ के आप सबसे, सब लोग यहाँ के लोग से मतलब जानते हैं सारे लोग, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश का जो कैपिटल है वो लखनऊ है। यहाँ के जो सीएम है, सीएम को कौन नहीं जानता है, योगी, श्री योगी आदित्यनाथ जी हमारे यहाँ के सीएम हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो डांसेस हैं वो है रासलीला, नौटंकी और ददरा और कजरी, ठीक है। रासलीला, नौटंकी, कजरी और दादरा, ठीक है फ्रेंड्स। तो रासलीला से आप समझ रहे हैं, रासलीला सबको जा, हर कोई जानता है रासलीला। रासलीला मीन्स कृष्ण की जन्मभूमि है, तो रासलीला तो होनी है। तो रासलीला जो किया जाता है वो राधा, राधा कृष्ण मतलब कृष्ण भगवान और राधा माता जो हैं वो दोनों साथ में रह के, ठीक है, राधा और कृष्ण जो हैं वो साथ में रहते हैं एक जगह पे, और चारों तरफ जो है गोपियाँ घूमती हैं, नाचती हैं, तो रासलीला का प्रतीक दिखता है। देखिए आप यहाँ पिक्चर में देखिए कितना खूबसूरत है ये। आप दृश्य को अगर इमेजिन करेंगे मतलब खो जाएंगे आप, बहुत ही सुकून मिलेगा ये देख के आपको, ठीक है। इससे भी आप याद रख सकते थे। अब नौटंकी जो डांस है, नौटंकी मीन्स नौटंकी, अब देखिए क्या होता है, नौटंकी है मतलब mixture of acting and dance, ये दोनों का मिक्सचर है, ठीक है। एक्टिंग एंड डांस बोथ होता है नौटंकी में, ओनली डांस नहीं होता है, ये दोनों का मिक्सचर है, ठीक है। कजरी डांस जो है ये जो है अराइवल ऑफ मानसून, मतलब देखिए अराइवल ऑफ मानसून मीन्स क्या समझते हैं आप लोग कि जो सावन का महीना का जब आगमन होता है, जब उसको welcome करने के लिए, उसकी खुशी को जाहिर करने के लिए ये डांस किया जाता है, ठीक है। इसका जो रियल बर्थ है प्लेस, वो मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश में एक जगह है मिर्जापुर, जहाँ पे, जहाँ से इसका ओरिजिनेटर, ओरिजिनेट हुआ है, ठीक है। माना जाता है कि कजरी नाम की जो, कजरी नाम की कोई शायद लड़की थी जो अपने हस्बैंड से बहुत प्यार करती थी और वो मिल नहीं पाती थी, सावन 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 बीतता गया बीतता गया, तो उसकी याद में और खुशी में जाहिर करने के लिए ये कजरी डांस किया जाता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जितना मुझे पता था मैंने आपको बता दिया, ठीक है। आप, आप अपने, अपने हिसाब से आप समझ लीजिए किससे आपको याद करना है, ठीक है। तो इस चीज़ों को समझिए कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये, और लोगों को जल्दी याद नहीं होता है, ठीक है। तो हम आपको याद कराने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको याद हो जाए डांस और आप इंडिया की खूबसूरती से रूबरू हो जाएं, ठीक है, वाकिफ़ हो जाएं कि कितनी खूबसूरती है इंडिया में, ठीक है। लास्ट डांस जो है वो दादरा है, वो सेमी क्लासिकल फॉर्म है, popular in courtesans of Lucknow region. Courtesans का मतलब आप सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। उसका मतलब होता है कोठे पे जो डांस, जैसे आप लोग मूवी में देखा होगा कि जो एक बहुत ही खूबसूरत दिखाया जाता है, जो रेखा जी हैं वो डांस करती हैं और हीरो जो आता है वो बैठ के सब देखते हैं लोग, वही डांस से हम आप देख सकते हैं, वही चीज़ है वही, ठीक है। और इसीलिए इसको सेमी क्लासिकल फॉर्म में रखा गया है कि ना ही ये लोकगीत है और ना ही ये फुल्ली क्लासिकल है, दोनों का मिक्सचर है, तो इसीलिए इसको सेमी क्लासिकल डांस हम लोग कह सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। अब बारी आती है कि इसको याद कैसे रखें। याद रखने के लिए आपको बहुत आसान है, याद रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है ये। अ, मतलब आप सब क्या बताएं आपको हम कैसे याद रखें। आप देखिए, कृष्ण जी लीला करते हैं, कृष्ण जो कृष्ण भगवान हैं वो अपनी लीलाओं के लिए मशहूर हैं, तो लीला करते हैं और नौटंकी भी करते हैं, ठीक है।
तो लीला से रासलीला याद रख लीजिए, नौटंकी से नौटंकी तो याद हो ही जाएगा आपको। और कृष्ण जी जो है आंखों में काजल लगाते थे, तो काजल लगाते थे तो काजल से कजरी डांस आपको याद हो जाएगा। और दादर जो डांस है, दादर ददरा सॉरी <clears throat> ददरा जो डांस है वो आप ऐसे याद दिमाग में रख के याद कर लीजिए, मूवी का या कैसे पिक्चर को देख के याद रख लीजिए कि दादरा एक डांस है जो उत्तर प्रदेश में भी होता है, ये आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा आप अगर जाएंगे उधर तो, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, <clears throat> आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, ठीक है। और आपको इसका जो PDF है वो टेलीग्राम, हमारे टेलीग्राम लिंक पे मिल जाएगा, ठीक है। जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे दिया हुआ है। Thank you friends, thank you for watching guys and signing off MD Sami.